हाई वेलकम तो आस्मिवाज सीरीच कई बार आपने सुचा होगा कि जब फीवर आता है तो ठंड क्यों लगती है दरसल कॉमन सेंस कहता है कि बॉड़ी का जब टेंपर्चर बढ़ रहा है तो मुझे ठंड भला क्यों लग रही है दरसल इसके पीशे काराण यह है कि फीवर इसलिए आता है क्योंकि बॉडी में कोई ना कोई इनफर्चन होता है चाहे वो इनफर्चन वाइरस का हो चाहे बैक्टेरिया का हो और उस infection से निपटने के लिए हमारा immune system brain को information देता है कि temperature को raise करना है और हमारे brain का thermostat एक नए point पर जाकर set आता है नए point पर set होने का मतला में कि normal body temperature से एक या दो degree Celsius temperature को brain बढ़ा देता है जिसके चलते हमें बुखार आता है ऐसा इसलिए होता है कि बड़े हुए temperature पर virus और bacteria ठीक से multiply नहीं कर पाते हैं और उससे immune system को उन्हें हटाने में मदद मिलती है अब चुकि brain ने अपना thermostat एक नए level पर set कर दिया है जो normal body temperature से अधिक होता है तो वैसी condition में हमारी body का temperature brain के thermostat की तुलना में कम होता है तो अब body को कुशिश करनी होती है ताकि brain ने जो नया temperature सेट किया है वहाँ तक temperature को raise कर सके इसलिए हमें थंड लगती है कपकपी आती है और थंड लगने के दुरान हमारा muscular contraction होता है heat को generate करने के लिए तो अब आप समझ चुके है कि बुखार आने के ठीक पहले हमें थंड क्यों लगती है और high fever में हमें थंड का एहसास क्यों होता है और याद रखिएगा fever immune system का एक mechanism है जो virus और beta के infection से निपटने में help करता है लेकिन जब high grade fever हो साथ में कुछ दूसरे symptom भी दिखाई दे रहे हो तो वैसी condition में हम ऐसा doctor की सला लेना चाहिए